ओम शांति। आज दिनांक एक जुलाई 2022 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो शिक्षाएँ दी, उनका मनन करेंगे। बाबा कहते, मीठे बच्चे, तुम्हें मास्टर प्यार का सागर बनना है। कभी भी किसी को दुख नहीं देना है। एक दो के साथ बहुत प्यार से रहना है। बाबा बोले, मीठे बच्चे, तुम्हें मास्टर प्यार का सागर बनना है, कभी भी किसी को दुख नहीं देना है, एक दो के साथ बहुत प्यार से रहना है। अर्थात बाबा जो भी हम बच्चों को श्रीमत देता है, जो भी हम बच्चों से पुरुषार्थ कराता है, वह इस संगम युग पर ही कराता है। बाबा कहते, संगम युग पर ही तुम बच्चों को मास्टर प्यार का सागर बनना है, क्योंकि संगम युग पर ही तुम्हें ऐसा पिता परमात्मा मिलता है जिसकी महिमा प्यार के सागर से होती है। वह प्यार का सागर है, ऐसा सागर है कि हम बच्चों के अपकारों को, ग्लानि निंदा को भूलकर हम पर उपकार करता है, निस्वार्थ स्नेही बनकर। तो ऐसा प्यार का सागर हमारा पिता परमात्मा हम बच्चों से यही आशा रखता है कि तुम भी मास्टर प्यार का सागर बनो, बाप समान बनो, क्योंकि तुम्हारा पिता प्यार का सागर है तो तुम बच्चों का गायन मास्टर प्यार का सागर होना चाहिए। कभी भी किसी को दुख नहीं देना है। अब दुख से मुक्त करने के लिए बाबा हमें आया, सुख की दुनिया में ले जाने आया। तो सुख की दुनिया में हम जब जा सकेंगे जब एक दो को सुख देंगे। अर्थात कोई भी ऐसा कर्म नहीं करना है जिससे एक दो को दुख मिले। एक दो को कांटा चुबाकर दुख देते हैं कलयुग में। बाबा हमें कलयुग से उठाकर लाया संगम युग पर। संगम युग पर हमें तैयारी कराते हैं सतयुग में जाने की, जहां एक दो को दुख नहीं दिया जाता, एक दो एक दो के साथ बड़े प्यार से रहते हैं। एक जानवर भी सतयुग के ऐसे होंगे कि एक दो को दुख नहीं देंगे। तो बाबा कहते, तुम तो चैतन्य आत्माएं हो, तुम सर्व आत्माओं को भाई समझो। सर ऐसे बोल बोलो, ऐसे कर्म करो कि सबको सुख प्राप्त हो, प्यार की भासना आए। तो ऐसा प्यार का सागर बनना है, ऐसे दुख हरता सुख करता तुम बच्चों को बनना है। प्रश्न किया बाबा ने, माया के चलते किन बच्चों का गला एकदम माया चलते चलते किन बच्चों का गला एकदम घोट देती है? उत्तर में बाबा कहते, जो थोड़ा भी किसी बात में संशय उठाते, काम या क्रोध की ग्रहचारी बैठती तो माया उनका गला घोट देती। उन पर फिर ऐसी ग्रहचारी बैठती जो पढ़ाई ही छोड़ देते। समझ में ही नहीं आता कि जो पढ़ते और पढ़ाते थे वह सब कैसे भूल गए। बुद्धि का ताला बंद हो जाता है। तो बाबा संगम युग पर हम बच्चों को यही श्रीमत देते कि निश्चय बुद्धि बनो। जो बच्चे निश्चय बुद्धि होते हैं वही विजय प्राप्त करते हैं। तो बाबा आता है हम बच्चों को पांच विकार रूपी माया पर जीत पहनाने के लिए, जिसमें से बाबा कहते मुख्य है काम, क्रोध और मोह। तो जिन बच्चों पर काम क्रोध की ग्रहचारी बैठ जाती है उन बच्चों का गला माया घोट देती है। उन बच्चों पर ऐसी ग्रहचारी बैठती है कि चलते चलते पुरुषार्थ करते करते पढ़ते पढ़ाते खुद ही सब कुछ भूल जाते हैं। माया जैसे उनकी बुद्धि का ताला लगा देती है। माया पर जीत पाने के लिए बाबा हमें सदा श्रीमत देते, डबल लॉक लगाओ, एक याद का एक सेवा का। तो बाबा आया परिवर्तन के लिए, हम बच्चों को पांच विकारों से मुक्त कर हमारा परिवर्तन करता है और हमें निमित्त बनाता है विश्व परिवर्तन का। तो बाबा की याद में रहना, बाबा से प्राप्त गुण ज्ञान तथा शक्तियों का यूज करना, बाबा जो पढ़ाते हैं उसे अच्छी रीति पढ़ना और औरों को पढ़ाना। तो बाबा कहते ऐसे निश्चय बुद्धि बनो, ऐसे पवित्र बनो, योगी बनो, अपनी बुद्धि को ऐसा पवित्र बनाओ कि उसमें बाबा के पवित्र ज्ञान रत्न ठहर सकें। जिस प्रकार गायन है शेरनी का दूध सोने के बर्तन में ठहरता है, ऐसे ही हम बच्चों की बुद्धि ऐसी सोने का बर्तन हो, अर्थात ऐसी पवित्र पावन हो जिसमें बाबा का ज्ञान ठहरे, बाबा के ज्ञान का हम धारणा कर सकें, बाबा के ज्ञान का स्वरूप बनकर बाबा के ज्ञान की प्रत्यक्षता करा सकें, अर्थात सदा याद में रह सकें, सेवा कर सकें, माया पर जीत पा सकें।
गीत सुनाया बाबा ने, तू प्यार का सागर है, तेरी एक बूंद के प्यासे हम। आगे बाबा कहते, मुख्य बात है बाप की याद। बाप की याद से ही विकर्म विनाश होंगे। जितना जितना बाप की याद में लगे रहेंगे, विकर्म विनाश होते रहेंगे। नहीं तो बाबा कहता आगे जाकर धर्मराज के रूप में साक्षात्कार कराएँगे कि तुम बच्चों में क्या कमी कमजोरी रही, तुम बच्चों ने क्या गलतियाँ की, तो उन सजाओं से बचने के लिए बाबा कहते एक बाप की याद में रहो, बाबा की श्रीमत पर चलो। सत बाप है, सत बाप से पूरा पूरा सच्चे बनकर रहो, क्योंकि सच्चे के आगे कुछ छुप नहीं सकता। बाबा कहते तुम्हारा सब ऊपर में नोंधा हुआ है। बाबा तो अंतर्यामी है। समझना चाहिए हम छिपाकर विकर्म करते हैं तो बहुत सजा खानी पड़ेगी। हम ब्राह्मण निमित्त हैं यज्ञ को संभालने के। हमारे में ही यदि गलत आदत होगी तो यह ठीक नहीं है। बाबा उदाहरण देते, स्कूल में कोई टीचर की रिपोर्ट होती है तो प्रिंसिपल भरी सभा में उसे निकाल देते हैं। तो बहुत डर चाहिए बाबा शिव बाबा से, सत बाबा से, सतगुरु से सच्चे बनकर रहना है। एक एक बात सच बाबा को बताना है। बाबा की याद में रहना है, मामे कम याद करना है। तो बाबा कहते तुम, तुमको तो बाप के पास जाना है, उनको याद करना है, स्वदर्शन चक्र फिराना है। और कोई याद करेंगे तो तुम्हारी रूहानी यात्रा बंद हो जाएगी। अर्थात किसी देहधारी को याद करेंगे तो बाबा कहते यहीं जन्म लेना पड़ेगा, तुम्हारी यह रूहानी यात्रा बंद हो जाएगी। तो सदा यही स्मृति रखना है कि जितना जितना हम बाबा को याद करेंगे, कमल फूल समान पवित्र रहेंगे, अर्थात विकारों पर जीत पहनेंगे, उतने ही वर्षे के अधिकारी बनेंगे। विकार भी बाबा कहते अनेक प्रकार के हैं। श्रीमत पर ना चलना भी बड़ा विकार है। श्रीमत पर चलने से ही बाबा कहते तुम निर्विकारी बनते हो। मामेकम याद करो और कोई को याद नहीं करना। बाप इन द्वारा कहते हैं, हे बच्चों, मैं आया हूं सबको ले जाने के लिए। तो हर एक को बाबा कहते मुझ बाप को ही याद करना है। हर आत्मा बाबा को याद करके ही पावन, पवित्र, निर्विकारी बन सकती है।
बाबा ने आज हम बच्चों को आत्मा की यथार्थ पहचान बताई कि मनुष्य लोग तो आत्मा को नहीं जानते, आत्मा की यथार्थ रीति भी नहीं समझते कि मैं क्या चीज हूं, क्या पार्ट बजाता हूं, कुछ भी नहीं जानते। आत्मा है कितनी छोटी, कहते हैं स्टार मिसल छोटी है। आत्मा का साक्षात्कार भी बाबा कहते बहुतों को होता है। बहुत छोटी लाइट है, बिंदी मिसल सफेद लाइट है, उनको दिव्य दृष्टि के बगैर कोई देख ना सके। अगर देखते भी हैं तो समझ में नहीं आता है, सिवाय ज्ञान के कुछ भी समझ नहीं आता। साक्षात्कार तो ढेर होते हैं, यह कोई बड़ी बात नहीं है। बाबा कहते सारी सारा आधार एक बाप की याद पर है, बाबा जो पढ़ाते हैं उस पढ़ाई पर है, तो अच्छी रीति पढ़ाई पढ़ना है, बाबा की याद में रहना है, स्वदर्शन चक्र फिराना है, श्रीमत पर चलकर विकारों पर जीत पाना है। आज बाबा ने हम बच्चों को वरदान दिया। वरदान में बाबा कहते अपने चेहरे और चलन से सत्यता की सभ्यता का अनुभव कराने वाले महान आत्मा भव। अपने चेहरे और चलन से सत्यता की सभ्यता का अनुभव कराने वाले महान आत्मा भव। सत बाप, सत टीचर, सत गुरु आकर हम बच्चों को सत ज्ञान देते हैं। गुणों से, ज्ञान से, शक्तियों से हमारा श्रृंगार करते हैं। तो बाबा कहते जो सत्यता है उसके साथ साथ तुम बच्चों में सभ्यता भी होनी चाहिए, क्योंकि तुम्हारे चेहरे से, चाल चलन, बोल, रहन सहन से सत्यता प्रत्यक्ष होनी चाहिए। और प्रत्यक्षता जब ही करा सकेंगे जब सभ्यता हो। तो बाबा कहते महान आत्माएं वह है जिनमें सत्यता की शक्ति है, लेकिन सत्यता के साथ सभ्यता भी जरूर चाहिए। ऐसे सत्यता की सभ्यता वाली महान आत्माओं का बोलना, देखना, चलना, खाना पीना, उठना बैठना, हर कर्म में सभ्यता स्वतः दिखाई देगी। अगर सभ्यता नहीं तो सत्यता नहीं। सत्यता कभी भी सिद्ध करने से सिद्ध नहीं होती, उसे तो सिद्ध होने की सिद्धि प्राप्त है।
सत्यता के सूर्य को कोई भी छिपा नहीं सकता। इसीलिए सत्यता का गायन है, सत्यमेव जयते। सत्य की नाव कभी डूबती नहीं है, डोलती है पर डूबती नहीं है। सत्यम शिवम सुंदरम। स्लोगन में बाबा कहते, नम्रता को अपना कवच बना लो तो सदा सुरक्षित रहेंगे। नम्रता को अपना कवच बना लो तो सदा सुरक्षित रहेंगे। अर्थात अपने स्वभाव संस्कार को ऐसा नरम मोल्ड बना लो कि किसी के भी स्वभाव संस्कार से टकराव ना हो। हम सभी को रिगार्ड देकर उनके संस्कारों पर अपने संस्कारों का प्रभाव डाल सकें और खुद को सदा सुरक्षित रख सकें। तो ये थे बाबा के महावाक्य। अच्छा, ओम शांति।